हेलो गुड मॉनिंग फ्रेंड्स कैसे वो आप सभी लोग मैं हूँ आपका दोस्त और आज हम करेंगे क्लास 7 जियोग्रफी का अपना 3rd चैप्टर अबर चेंजिंग अर्थ सबसे पहला जो हमारा टॉपिक है वो है लिथोस्पेरिक प्लेट्स फ्रेंड्स सबसे पहले जानते है हमारा ये लिथोस्पेर क्या होता है एक्जाम्पल के लिए ये मान लेते हैं ये हमारा अर्थ है जो सबसे उपर का लेयर होता है अर्थ का उसे बोलते हैं हम क्रस्ट उसके अंदर आता है हमारा mental and उसके अंदर आता है हमारा core ये जो crust वाला portion है ये हमारा क्या होता है and mental का जो उपर वाला portion है वो हमारा क्या होता है solid होता है तो crust का और mental का upper portion दोनों मिला कि क्या कहलाते हैं हमारे lithosphere कहलाते है and ये जो lithosphere है यह हमारा plates में divided रहता है यहाँ पे देखें इस type की plates में divided रहता है and plates के नीचे क्या रहता है हमारा molten magma and यह friends जो हमारा molten magma यह continuously क्या सो करता रहता है यह moment करता रहता है circular motion में गोल-गोल यह moment करता रहता है जिसकी वज़े से यह हमारे उपर के जो plates हैं लिटोस पेर के plates के हैं, moment so करते हैं, ये कुछ mm तक का moment so करते हैं एक year में, इन plates के moment की वज़े से हमारी अर्थ के surface पे कुछ changes होते हैं, जो हमारी पूरी अर्थ पे जो moment होते हैं, वो दो टाइप की forces की presence होते हैं, फ्रेंड्स, एक होती है endogenic forces, जो अर्थ की crust के अंदर, जो हमा एक्सोजन का मतलब होता, inside, and genic का मतलब होता, origin, जो crust के अंदर origin हो रही है, forces उन्हें बोलते हैं endogenic, and exogenic forces, exo का मतलब होता, outside, and origin, genic का मतलब origin, तो exogenic मतलब जो crust के ऊपर जो भी हमारी forces generate हो रही है, वो क्या कहलाएंगी, हमारी exogenic forces कहलाएंगी, endogenic forces endogenic forces भी हमारी further दो तरीके से divide होती है एक तो suddenly generate होगी forces एक diastrophic forces जो धीरे-धीरे हमारी काम कर रही है जो diastrophic forces है उनकी बज़े से क्या form होते है हमारे mountains form होते है and sudden forces की मदश से हमारे हहाँ पर क्या आते है अर्थकोएक आते है volcanoes and landslides आते है एंड जो ये हमारी exogenic forces है जो हमारी crust के ऊपर जो generate हो रही है उनके करण क्या होता है? erosion and deposition होता है आगे देखेंगे ये हमारा erosion and deposition क्या होता है erosion and deposition करा जाता है friends हमारा river की मदद से wind की मदद से sea waves and glacier इन सब चीजों की मदद से हमारी ये सब चीजों होती है तो friends चलते हैं हमारे chapter पे सबसे पहले endogenic forces से जो हमारी interior of the earth में हमारी क्या है? generate हो रही है ये क्या है? sudden इनकी वज़े से क्या होता है? friends हमारा sudden moment होता है जैसे कि earth quake आ गया या फिर volcano erupt हो गया सबसे पहले देखते हैं हमारा volcano पे आता है और एक went के through वो भाण निकलता है बस्ट होता है ये जो बस्ट होने के बाद ये magma क्या है? चारो तरफ हमारा फैल जाता है और ये जो volcanic eruption होता है ये काफी क्या होता? sudden होता है unpredictable होता है and second one जो है friends हमारा वो है हमारा earthquake हमें पता है हमने अभी पढ़ा की जो हमारा lithosphere की plates है वो क्या है? moment so करती है और जब ये moment so करती है तो इनकी वज़े से क्या होते है? vibration generate होते है तो plate में जो lithosphere plate में जहां पर moment start होता है उस जगा को कहा जाता focus friends यहां पर जो जैसे कि इस image में यहां पर जो moment start होआ है वो क्या हुआ है? यहां पर start होआ है यहां पर start होआ है तो यह क्या है हमारा focus है and इस focus के just उपर जो हमारे earth surface पर जो point होता है earth surface पर जो point होगा उसे friends हम बोलते है epicenter and इस epicenter से क्या है हमारी waves चारों तरफ फैलती है circular waves हमारी चारो तरफ फैलती है जिसके वज़े से क्या होता है हमारे आसपास के एरिया में क्या है अर्थक्विक आता है तो अर्थक्विक क्या हुआ हमारा जो plate की moment की वज़े से ये generate होता है जहां पर moment start होता है उसे बोलते हैं focus उसके just उपर क्योंकि ये तो जहां पर plates है plates के अंदर कहीं पर moment start होता है नीचे जहां पर start हुआ है वो focus है जहां पर उपर अर्थ surface पर जो point है उसके vertically just upward उसे बोला जाएगा friends हमारा epicenter ठीक है ये जो vibration है हमारे outside की तरफ moment करते हैं और कफी ज़ादा damage move करते है एंड ये जो earthquake है ये scientifically predictable नहीं होता है कि हाँ अर्थकुएक आने वाला है तो इसके कुछ जो हमारे common people के द्वारा जो method अपना जाते हैं वो क्या है जो हमारा fish है वो ponds में क्या agitation शो करने लग जाती है मतलब इधर उदर बहुत तेजी से या फिर उनका जो behavior है बहुत ज़्यादा उगर हो जाता है और जो snakes जो है वो क्या है भार आने लग जाते हैं ठीक है earthquake preparedness methods अगर हमारे यहां पर अगर earthquake आ जाता है तो उससे बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए कोई safe sports डोनना चाहिए जैसे हमारे kitchen में जो slits पड़ी होती है ठीक है उनके नीचे बैठ जाना चाहिए वो हमें क्या किसी भी unusual जो हमारा roof fall या फिर उस सब चीजे से हमें बचा लेगा और हमें दोर रहना चाहिए जो भी fire appliances है जहां पर भी आग लग सकती है उस सब जगे से हमें दोर रहना चाहिए और क्या हमें क्या awareness फैलानी चाहिए आपको पता है कि आपको क्या precautions लेने हैं तो आपके आसपास जो लोग है उनको भी आपको ये सब चीजें बतानी है ताकि क्या है जो हमारा human damage है उसे minimize करा जा सके जो earthquake को measure करा जाता है किस range का earthquake आया है उसे हम measure करते है Richter scale से and Richter scale से Richter scale से हम इसे measure करते है and Richter scale पे जो अगर 2.0 है तो वो क्या है earthquake काफी छोटा है 5.0 से ज़्यादा है वो normal है and 6.0 से ज़्यादा अगर उसकी reading आ रही है तो वो क्या है एक strong earthquake है and 7.0 से अगर ज़्यादा आता है तो वो एक क्या है हमारा major earthquake कहलाता है यह तो हुआ friends हमारा earthquake और यह हमने अभी तक देखा जो inside और inside forces की वज़े से जो हमारा activities हो रही थी अब आगे बढ़ते हैं friends जो हमारे major landforms है जो हमारे landforms है वो external forces की वज़े से generate होते है create होते है जो हमारे major landforms में जो हमें पढ़ना है वो है हमारा land escape जो है हमारा किन किन चीजों की वज़े से वो worn out होता है जैसे कोई यहाँ पर कोई playground है या फिर यहाँ पर कोई मिटी है मैं उसके उपर पानी अगर गेरुंगा वाट के साथ बह जाएगी तो वो क्या है जो ऊपर की layer है वो क्या mean icon मतलब और हो खराभ हो गई है ऐसा हमारे land का one out होता है उसके ॉसके दो process होते हैpoints एक होताए वीधरिंग, एंड सैकेंड होता है फ्रेंट हमारा इरोजन वीधरिंग क्या होता है जो rocks का breakdown होता है जो rocks जो हमारे तूटती है चांब वो एक दूसरे के ओपर गिर के या किसी भी तरीके से अगर हमारा rocks तूटती है अर्थ के सरपेस पे तो उसे क्या बोलते हैं हम वीदरिंग बोलते हैं and second one is है हमारा वो है erosion erosion हमने देखा जो ये erosion agent से हमारे wind and water जो अभी मैंने example दिये कि land escape किस तरीके से खराब होता है वो क्या था मेरा erosion था ठीक है erosion क्या है जो ओपर का layer जो है हमारा वो क्या worn out होता है उसे हम क्या बोलते हैं erosion बोलते हैं और ये erosion किसके बज़े से होता है water wind ये किसी और चीज की बज़े से भी ये हो सकता है and ये जो erosion है इसके बज़े से क्या होता है land formation होता है मानली जी ये rivers क्या है mountain से आ रही है ठीक है यह mountain है, यहां से क्यारी यहां से क्या रही है? मेरी river आ रही है. यहां से मेरी river आ रही है. तो friends, यह mountain को क्या करेंगी? Erode करेंगी. उसके जो मृटी होगी, उसके जो soil होगी, उसे अपने साथ लेके चलेंगी. जहाँ पर भी लो area आएगा. उसे कहा है वहां पर deposit करती या फिर किसी एरिया में जाके यह फिलड आ जाए तो फिलड वालीвон काम करती है सबसे पहले तो वो review करती है यहां पहीड कर पर सबस्दीब करती है और यहांपर इरोढ करें लाता करती है इंड प्रव मोई करती है निहें प्रिशार हागा is एंट करने आगे कोई तो यहां पर क्या पुर्म हो जाएगा हमारा यहां पूजाएगा हमारा वाटरफोल्स अचानक से पानी काफी राइट पर नीजे गिरता है ऑसे क्या बोलते हैं जो वर्ड-वर्डक सबसे हाइस्ट वाटरफॉल है वो हमारा वैनेजवाला में है जिसका नाम है एंजिल फॉल्स जो कि हमारा वैनेजवाला में लोकेटेड है और वैनेजवाला कंट्री कहां पर साउथ अमेरिका में और जो दूसरे हमारे बॉर्डर पर लोकेटेड होने वाले कुछ वाटर फॉल्स की बात करें तो उसमें आता है हमारा नियागरा फॉल्स जो कि कनाड़ा और युएस से के बार्डर पर हमारा लोकेट डाइए कि अपरेका सॉथ अफरीका में तो आज आप आप आटलस खुलके देखिए कि यह कॉंट्रीज नौर्थ अमेरिका सोथ अमेरिका एंड यह जो अफरिका है कि काउंटिनन्ट कहां पर है यह वाटरफॉल को लोकेट करने की कोशिज करिए हमारी नाव यह तो हुआ हमारी रिवर्स जो हमारी वाटरफॉल कर दिये जब रिवर जो है हमारी मूव करती है तो फ्रेंट वो कुछ इस कई वाला जो इरिया यह हमें पता यह मत्ती अपने साथ लेकर आथी इरोड करती है डिपोजिट करती है तो यहां पर भी क्या करती है इरोजन करती है इरोजन करती है इस वाले एरिया में क्या कर देगी वो डिपोजिट कर देगी जिसकी वजह से क्या होगा फ्रेंट्स यह वाला जो पोर्शन है मेरा यह क्या है रिवर से अलग हो जाएगा और अब यहां से अपने डैरेक्ट रास्ता बना लेगी एंड जो पॉर्षण अलग होता है जैसे कि यहां पर दिखा रखा है यह वाला कि है यह पहले इस टाइब कुछ यहांपर होगा लेकिन क्या है यह इरोजन यहांपर क्या हुआ एरोजन हो यहां पर मौट कर रही है, माले जी भूष का पाई का इस इरिया तक आता है ठीक है जो आती है, तो जहां तक इसका पानी जा सकता है ठीक है यहां होने के कारण कि असका Biz यह जो इन प्लेजिट में यहां पर होते हैं। कारें के जो किया होते हैं ठेकि किनारों को जो हम क्या बोलते हैं लीफ मो willen आगे बात करें घ्रीवर से हमारी यह अर्सा तो यह या ख़तम होती है जो लेक फ्रम करती है निया महलिन अपहरा जम्हारा करता है कुछ rivers के हैं हमारी oceans में जाती है एंड जब ये oceans में जाती है तो इनके पास जो भी deposition है see friends, यहाँ पर मान लेजिए यह river आ रही है मेरी यह जो है, यहाँ पर यह blue-blue यह मेरा के ocean है यह जो river मेरी यहाँ पर आ रही है यह के जब यह अपने deposition को जब यह समंदर में मिलने वाली ocean में जब यह मिलने वाली होती है उससे पहले यह अपनी हाँ पर फैला देती है ठीक है, यह बहुत सारी छोटी-छोटी distribute में यह कहा है distributory में यह कहा है divide हो जाएगी यह जो form होता है यह triangle form में form होता है इसे ही हम क्या बोलते है delta form करते है जहाँ पर river के ocean से पहले जितने भी जो भी उसके पास material है उसे क्या वहाँ पर deposit करती है and क्या distributory में divided हो जाती है तो उसी area को हम क्या बोलते है उस river का delta बोलते है ऐसा नहीं है कि friends हर river जो समंदर में मिलने से पहले क्या delta form करती है यह generally उसे area में होते है जो low होते है छो low होते है जैसे कि हमारे इंडिया में जो हमारे इंडिया की बाप करूं अनिडिया में जो इस side को हमारी east flowing rivers है वो maximum delta बनाती है और नर्मदा और तापी जो हमारी west side में फ्लो करती है यह हमारा डेल्टा फॉर्म नहीं करती है तो ऐसा नहीं है फ्रेंट्स जो हर रिवर है वो डेल्टा फॉर्म करेगी बस हमारा मतलब था हमारा डेल्टा क्या होता है हमने जान लिया कि डेल्टा हमारा इस यह होता है अब बात करते हैं सी वेब्स की बज़े से फ्रेंट्स क्या पे जो भी प्रूशन था लैंड का उसे क्या खतम कर दिया और एक केव टाइब यहां पर बन गीए तो उसे क्या बोलते हैं हम सी के बोल देंगे एंड ये sea cave उस जो भी हमारा land का portion है उसके आरपार हो जाए मतलब वहाँ से पानी निकलने लगी तो उसे क्या बोल देंगे इस type से अगर हमारा बन जाए तो उसे क्या बोल देंगे sea arc बोल देंगे हमारा जो land है उसके बीच में ये जो portion ता वहाँ पर कहीं पर रूफ गिर्ड जाए और हमारा एक portion का बिलकुल अलग हो जाए लैंड का एक portion बिलकुल अलग हो जाए जिस टाइप से ये वाला portion का है मेरा बिलकुल अलग हो गया है ये पहले इससे connected होगा लेकिन यहां पर क्या है रूफ फॉल हो गया है ठीक है जैसे बला जाएगा हमारा इस टैक बोला जाएगा कि सी क्लिफ पर बात करें तो फ्रेंड्स ये सी क्लिफ क्या होती है जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं यह जो है यह लैंड का portion है एंड यह ओशेन है ठीक है एंड यह जो लैंड है एंड यह ओशेन का जो जहां पर connection हो रहा कभी ज ज्यादा forgive 이내 यह सब क्या नाम से जानते हैं आइस क्या होता है ही के देखे हैं जो मांटेंस वगएया हैं मांटेंस वगएया कि पैसी या पर का फी ज्यादा transmit ठंडी होती है तो वहाँ पर बीबस वक्रानी चाहरा हो ग्लीसियर फोर्म होते हैं यह का एरिया में इक पत्सक्राइब मौल होते हैं अन्हें को कि करते हैं और जिस किसी एरिया में यह डिपोजिट करते हैं जहां पे भी ग्लेशियर की बज़ए से इस टाइप से डिपोजिशन हो रहा है उन्हीं को हम क्या बोलते हैं ग्लेशल मोरेंस के नाम से हम जानते हैं कि अगर चालते हैं एक एज टेया करणे पर एंड होता है हमारा इसमें बात करते हैं कि हमें पताए प्रिंट चो हमारा विंड है वो एक एजsmय हमारा इरोजिंर डिपाशिशन का यह कं रग्रीक हो जाएं हमारें जो सोईल हो जाईगी हमारे टिपोजिट हो जाएगी एन जनरली यह क्या है जो हमारी किस टाइप के रोक्स बनाते हैं मस्रूम रोक्स मस्रूम रोक्स क्या होता है इनका जो बेस होता है वो काफी कम होता है और इनकी जो हैट होती है वो काफी जादा होती है क्योंकि जो इरोजन होता है न विंड के करण वो इरोजन लोवर यह वह किया इरोड हो जाता है एंड उपर का पोजिशन हमारे काफी जादा बड़ा रहता है तो किस टाइप की रोक्स फ़र्म होती है मस्रूम टाइप की रोक्स यह फॉर्म कर देते हैं एंड फ्रेंड डेजर्ट एरियाज में क्या होता है यह अपने साथ मिट्टी को लिफ्ट करते हैं लिफ्ट करने के बाद जहां पर भी विंड हमारी रुकती है वह वहां पर क्या है डिपोजिट कर देती है एंड यह कंटुनिसली चलता रहता है और इसकी वज़े से हमारे क् सब्सक्राइब थे नहीं नुटे यह को जैसे कि यहां पर यह दिखा रहा है हुआ ये मत्टी के बड़े बड़े टील ही इनी को क्या बोला जाता है सेंड oney बोला जाता है करिशियाट कभी का होता है कोई डेसर ट्रबन के वर्टे hanag के वज़े से यहां एरिया में, लार्ज एरिया में क्या है, वो उसे डिपोजिट कर दे रही है, और उन एरिया में जहां पर वो डिपोजिट करती है, उनी को कहा जाता है लोएस, ठीक है, इस सबसे बड़े जो लोएस जो हमारे मिलते हैं, वो हमें चैना में मिलते हैं, ये तो था फ्रेंट्स हम अब बात करते हैं हमारी exercise पर चलते हैं friends इस chapter की जो हमारा exercise का सबसे पहला question है वो है friends why do plates move? plate हमारी moment क्यों so करती है इसका reason है friend जो mental में जो हमारा magma है वो क्या circular motion में क्या move करता रहता जिसकी वज़े से उपर की plate जो है वो भी उसके साथ moment so करती है what are the exogenic and endogenic forces इनके बारे में हमने देख लिया जो exo मतलब की जो पहार surface के ऊपर and endo मतलब की crest के जो नीचे हमारी form हो रही है what is erosion? erosion क्या होता? wearing out of surface होता friends water flood plains जहां पर भी reverse की क्या overflow होने के करण जो भी area है जहां पर flood आई है उसके बजह से क्या है वहाँ पर जो जहां पर भी उसका पानी जिस area तक वहाँ पर पहुचता है वो क्या है उसका flood plain है sand dunes क्या होता है friends जो हमारी जो air है जो wind है वो अपने साथ क्या है? मिट्टी को ले के जा रही है and जहां पर भी settle down कर रही है वहाँ पर क्या फर्म कर रहूं हो war beaches कैसी फर्म करती ये हैं जब sea waves किनारे पर आतीँ है इसाए उन मिर्फ पास पर अपने किनारे पर डाल देती हैं जिसके वजह से भेड़ी इसाए क्या थे उ लिकलता है इस नाथ को योजन है कि तब कर दें — सहत ऑँ सी वेव का इरोजनल फीचर कौन सा नहीं है किलिफ हमने देखा फ्रेंट किलिफ है बीच है या फिर किलिफ हो गया या फिर बीच हो गया या फिर सी केव हो गया इन में से कौन सा हमारा क्या है हमारा इरोजनल फीचर इसमें क्या पूछरा फ्रेंट्स हमारे से इरोजनल फीच reindeer SBK pacip यहाँ पोजेट करती अध को सेले एक है यहां पर क्या है हमारा पीच इसमें हमारा इ DJ टांसर हो जाएका टरिफ उपटेशनल फीचर ओगलेशंघ हमने देखा नगलेशंट बनाते हैं सब्सक्राइब इसकर व्चस्ट बाइए of the earth sudden movement की बज़े से क्या होता है floodplain नहीं यह भी के river में जो flow हो रहा है वो भी कोई sudden अचानक से नहीं हो जाता है friends हमारा volcano eruption हमारा sudden होता है तो हमारा ace cancer हो जाएगा mushroom rocks are found in mushroom rocks हमारा किस area में मिलता है deserts में क्योंकि वहाँ पर जो wind move करती है वो क्या है उन जो rocks हैं जो भी rocks हैं उनके जो नीचे वाले एरिया में ज्यादा इरोजिन करती है जिसके बज़े से वहां का मट्टी का हटता जाता है और उपर का जो portion है वो हमारा बड़ा रहता जिसके बज़े से वहां पर मस्रूम टाइप की जो rocks है वो फौं होती है ऑकषबोh लेक्स और कहां पर मिलती है रिभर वैली में अकषबोH team के रिभर से अख हमरी river में ही फॉर्म होगी मैंस दा फोल्विंग पर बात करें फ्रेंट्स हमस्वा कर मैंस भरण की glacier की घृते हैंork हमरा शी सोर होते हैं मसरूम रोखना यह यह ग्लैशर हमारे क्या सहे मीयंडर मियंडर हमारो से कुछ लेना न थेना न h attend से कुछ लेना देना नी मेंडर का लेना देना रिपली सेstand एंसे वाठर फोल्डवाच वाटर वाटर फाल से वाटरफल हमारो कहां भाभ होता है यह आरही है रिवर मेरी किसी हैट से इसे नीची कितना है अगर मान लीजी यह वाला रॉक यह मेरा सौफ्ट है तो रिवर किया इसे कट करता रहेगा तो बहाँ पर वाटरफॉल क्रियेट नहीं होगा इसके लिए जरूरी का है फ्रेंट्स यहां पर क्या हमारा हाड रॉक होन सबसे पहले है सबस् appelle सब्रोक्स हैवी सेपल मसरोम का सेपल क्यों होता है क्यों कि घूब göra एकि लोगर portion में ज़्यादा हो रहा है जिसके बज़ेसे मुहां पर क्या मसरोम की यह फटल्टाइल क्या तरवक duas diotivation काफ़ी अच्छा हो सके कि फिलर्ड प्लेंस में क्या आता फ्रेंट्स जो हर्षा मॉँन्टेंज मृँंटी से मेटेक ही पॉर्टाल होती है जो फिलर्ड आती यह तो वह मेटे बाहर पहर चली जाती जिसकी वजह से जहां पर वह मस्टी गई वहाँ पर हई कि हो जाएगा है यह हो गया गूंद है कि si 還ранa ke finishing सिकयो समरे श्टेट में सिफेंष यह कोई लैंड का पोजिसन है यह आप से बड़ा होता जा रहा है वह हमारा तूट गया है तो इससे क्लिए एक लैंड कि यह मेरा पूरा लैंड का पोशियन थीक है एंट यहां पर केव है और क्या होता है के बड़ा ऊपर ऊपर जाता हुआ इस पोशन को यह क्या है बिलको ललक कर देती इस पोशन को तो इससे क्या fail हो गया हमारा शी सैक फ़ोगह है in अगला जो है हमारा Building Collapse, due to earthquake, हमारे जोTalk कोळाप्स क्यों होती है , हमें पता तो उसमें से क्या निकलती है, Wise निकलती है, जो हमारा earthly अर्थकोएच आता है तो उसमें से क्या निकलती है, हमारी Wavs निकलती है, अब आपकिसी cloth को पकड़िये और उसे अचानक जटकी की ठीके तो उस पूरे कपड़े में कवेश मूव करती है इसी तरीके से जब अर्थ के सरपेस पर जो मू यानि की जो वेश आती है उसकार मुझा हुआरड करेंग मॉमेंट dibu रखता इस तरीके से पढ़ने से तो इसी तरीके से हमारे चैनल को मोटिवेट करते रही है थैंक्यू थैंक्यू वेरी मिच्छ फ्रेंड्स